नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे और मजे में होंगे। तो आइए आज की इस वीडियो में हम लोग देखते हैं sanskrit mein vachan, ठीक है। और इससे पहले मैंने दो वीडियो बनाया है जिसमें आपको बताया है संस्कृत कैसे पढ़ें, और दूसरा वीडियो जो है आप लोग के लिए जो है संस्कृत में मैंने आप लोग को पुरुष बता दिया। अब ये तीसरा वीडियो है जिसमें मैं आप लोग को sanskrit mein vachan बताऊंगा और बहुत ही अच्छी तरह से समझा दूंगा। टेंशन नहीं लेना है, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना। संस्कृत में गर्दा छुड़ाने के लिए सिखाएंगे। प्रत्येक दिन sanskrit grammar का एक वीडियो अपलोड होता है, जरूर देखा कीजिए। ओके, तो आइए सबसे पहले आप लोग समझ लीजिए कि संस्कृत व्याकरण में वचन को क्या कहा जाता है। वचन को वचनानी कहा जाता है, वचनानी, ठीक है। और इसको हिंदी में क्या बोला जाता है? वचन, ठीक है। हिंदी में क्या बोला जाता है? वचन बोला जाता है। और इसको अगर दूसरी भाषा में बोले वचन का क्या होता है? देखो वचन मीन्स that means promise. क्या करते हैं? कहते हैं हम तुमको वचन देते हैं, तुम्हारा साथ हम जिंदगी भर नहीं छोड़ेंगे, होता है ना। लेकिन यहाँ पे नहीं, यहाँ पे पढ़ाई की बात करना है, ठीक है। देखो संस्कृत में क्या कहते हैं? वचनानी। क्या कहते हैं? वचनानी। और हिंदी में क्या कहते हैं इसको? वचन कहते हैं, ठीक है। और नंबर इंग्लिश में क्या कहते हैं इसको? नंबर कहते हैं। और अगर इसका हिंदी देखा जाए नंबर का तो क्या हो जाता है? संख्या हो जाता है, लेकिन इंग्लिश में इसको नंबर बोला जाता है। I hope आप लोग ये चीज समझ गए होंगे, समझे जी। आइए आगे आइए, आगे आइए, आगे मैं आपको बताता हूं वचनानी अर्थात वचन कितने प्रकार के होते हैं। संस्कृत व्याकरणे, संस्कृत व्याकरणे त्रीणि वचनानि सन्ति, मतलब संस्कृत व्याकरण में तीन वचन हैं। कौन कौन से? यथा, यथा संस्कृत में क्या होता है? यथा मतलब जैसे, या एग्जाम्पल एक वचन, या इसको पढ़ेंगे आप लोग एक वचनम। क्या पढ़ेंगे संस्कृत में? एक वचनम। द्विवचनम, क्या पढ़ेंगे? द्विवचनम। और बहुवचनम, ठीक है। एक वचनम मतलब एक वचन, हिंदी में क्या बोलेंगे? एक वचन। और इंग्लिश में क्या बोलेंगे? सिंगुलर नंबर, सिंगुलर नंबर बोलेंगे। ओके, लेकिन इंग्लिश में जो है, अगर इंग्लिश में पूछ दे नंबर कितने प्रकार के होते हैं तो कहेंगे सर दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के, एक सिंगुलर नंबर, एक प्लूरल नंबर, ठीक है। और हिंदी में, हिंदी में अगर वचन पूछ दे तो हिंदी में कहेंगे सर दो प्रकार के होते हैं, एक वचन और बहुवचन, ठीक है। लेकिन संस्कृत में वचन तीन प्रकार के होते हैं, एक वचनम, द्विवचनम और बहुवचनम। अब समझते हैं, थोड़ा सा एक एग्जाम्पल लेके हम आपको समझाते हैं एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। ओके, आ जाइए।
देखिए, अब देखिए यहाँ पे प्यारा सा बालक है, मन खुश हो जाता है, बच्चे को देखते हैं तो मन खुश हो जाता है, ठीक है। तो अभी तो लड़का को लड़का बोला जाता है, लड़की को लड़की बोला जाता है, लेकिन पहले के ज़माने में बालिका इधर आओ, इधर आओ को भी दूसरे तरह बोलते थे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्यूट सा बालक हम एग्जाम्पल लिए, यहाँ पे देखो कितने बालक है, सिंगुलर नंबर में हमने लिखा एक वचनम में एक बालक, एक बालक है, बहुत मुस्कुरा रहा है बच्चा, हाँ मुस्कुरा रहा है ना, बबुआ बहुत मुस्कुराता है। तो इसको क्या बोलेंगे, जब एक बालक रहेगा, एक बालक जब रहेगा तब क्या बोलेंगे, बालका। क्या बोलेंगे, बालका। मैंने संस्कृत पढ़ाने का पढ़, पढ़ने का तरीका भी बताया, जरूर वीडियो देख लीजिएगा। ओके, देखो जब एक बालक है तो क्या बोलेंगे, बालका। क्या बोलेंगे, बालका। अगर दो बालक रहे, देखिए दोनों है ना, दोनों छोटका बच्चा है, और दोनों दो, जब दो बच्चे रहें या दो बालक रहें तो क्या बोलेंगे, बालको। क्या बोलेंगे, बालको। क्या बोलेंगे, बालको। अब देखो जब बहुवचनम, तीसरा क्या हो जाता है, बहुवचनम, ठीक है। जब बहुवचन रहे मतलब जब एक से दो से अधिक बच्चे रहे या बालक रहे तो क्या बोलेंगे, बालकः, बालकः। क्या बोलेंगे, बालकः, ठीक है। ये चीज समझ में आ गया। जब एक बालक हो बालकः, ठीक है। जब दो बालक हो बालको, जब तीन बालक हो बालकः, बालकः। क्या बोलेंगे, बालकः। ओके, ये चीज समझ में आ गया। अब आइए और भी चीजें हम आपको समझाते हैं। देखिए इस तरह से मैं आपको पढ़ा दूंगा ना कि प्रश्न उत्तर किसी भी प्रकार से पूछे तो गर्दा छोड़ा दीजिएगा, हाँ समझे। आइए देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे मैंने कुछ बहुत सारी चीजें इसमें लिखा है ताकि आपको मैं समझा दूं बेहतरीन तरीके से। देखिए यहाँ पे मैंने लिखा एक वचन, द्विवचनम और बहुवचनम, तो ये चीजें समझ में आ रहा है ना, इसलिए। अब देखो यहाँ पे क्या है, लड़का है, लड़का क्या हो जाता है, पुरुष हो जाता है। ये वचन जो होते हैं लिंग पे ज्यादा निर्धारित होते हैं, मतलब स्त्रीलिंग, पुल्लिंग और नपुंसकलिंग, इस पे ज्यादा आधारित है। उससे मैं आपको समझा दूंगा पहचानने का तरीका भी, टेंशन मत लीजिएगा। अब देखो ये क्या है, पुल्लिंग है। देखो पहला एक वचन में बालका, बालका, बालको, बालकः, बालकः, ठीक है, ओके। अब देखो यहाँ पे स्त्रीलिंग है, क्या है, स्त्रीलिंग है, बालिका, बालिका स्त्रीलिंग में एक वचन में क्या होगा, बालिका, द्विवचन में क्या होगा, बालिके। जब दो लड़कियां रहेगी तो क्या बोलेंगे, बालिके इधर आओ, बालिके उधर जाओ, मतलब जाना आना का तो हम संस्कृत में ही बोलना होगा। ओके, आपको समझा रहा हूं। अब देखो जहां पे अधिक लड़कियां रहेगी, दो से अधिक रहेगी, बालिकाः, बालिकाः, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे जब का लगा हुआ है, देखिए मैंने आप लोग को संस्कृत पढ़ने के लिए जब सिखाया था, जब आकर रहे तो हो आकर बोलना है, ठीक है, हो आकर, विसर्ग का मतलब क्या होता है, हो, ठीक है, याद रखना है। अब देखो ये तो हो गया। अब ये नपुंसक लिंग देख लो, ठीक है, नपुंसक लिंग के लिए देख लो, फलम क्या हो जाएगा, फलम, फलम फले फलानी, फलम फले फलानी। अब यहां पे ध्यान दीजिए कि देखो ये जो है सेम चलेगा। अब यहां पे आप देखो ये पुल्लिंग के लिए, ठीक है, पुल्लिंग के लिए, ठीक, पुरुष पुरुषो पुरुषः, पुरुष पुरुष पुरुषो पुरुष, सॉरी पुरुषाः, ठीक है, पुरुषाः, ठीक। ये देखो, अब देखो फिर से आप लोग एक नपुंसक लिंग देख लो, नपुंसक लिंग, वृक्षा वृक्षो वृक्षाः, वृक्षा वृक्षो वृक्षाः, समझ में आ रहा है ना। अब देखो यहाँ पे है पुस्तक, ये क्या भी आ गया, नपुंसक लिंग में आ जाता है। पुस्तकम पुस्तके पुस्तकानि, पुस्तक पुस्तकम पुस्तके पुस्तकानि। ध्यान दीजिएगा, मैं ट्रिक बताऊंगा आप लोग को। ये क्या है, पुष्पम, मतलब नपुंसक लिंग। पुष्पम पुष्पे पुष्पानि, पुष्पम पुष्पे पुष्पानि, ठीक है। अब देखो महिला, महिला क्या हो जाएगा, स्त्रीलिंग हो जाएगा, स्त्रीलिंग हो गया ये, ठीक है। महिला महिले महिलाः, ठीक है, महिला महिले महिलाः, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ध्यान देना, ये इसका तो मैं ट्रिक वगैरह बता दूंगा, टेंशन नहीं लेना। अब देखो एक चीज होता है माता का, देखो माता मात्रो मात्राः, माता मात्रो मात्राः, ठीक है। अब देखो पिता पितरो पितरः, ठीक है, पितरः। तो ये जो है मातृभाषा, मातृ शब्द का है, क्या है ये जो है मातृ, ठीक, ऋकारांत, ठीक है। ये क्या हुआ, ऋकारांत। ऋकारांत में क्या होता है, और ये भी देखिए पितृ का हो जाता है, पिता का क्या होता है शब्द, पितृ होता है ना जी। तो ये देखो ऋकारांत मतलब इसमें क्या होता है, जैसे पिता का इसमें स्त्री पुरुष का कोई मायने नहीं होता है, इसमें स्त्री पुरुष का कोई नहीं, जबकि माता क्या है, स्त्री है, लेकिन पिता क्या है, पुरुष है, लेकिन यहाँ पे ये काम नहीं करेगा, ध्यान देना होगा। कुछ शब्द होते हैं ना, मातृ और पितृ, तो माता मातरो मात्रा, ठीक है, पिता पितरो पितरा, ये चीजें। अब बाबू ध्यान देना, द्विवचन जो भी है, ये द्विवचन जो भी है, इसमें देखो ऐकर और औकर लगा होगा। ध्यान से देखो, लगभग में सब में होगा ही कहीं ना कहीं। देखो औकर, ऐकर, ऐकर, औकर, औकर, ऐकर, औकर, ये तो समझ जाइएगा, समझिएगा कि नहीं समझिएगा। अब ये वाला जो नाम रहेगा, ये वाला जो नाम रहेगा, इसमें जो पुरुष वाला रहेगा, ठीक है, पुरुष वाला में सिर्फ विसर्ग लगा रहेगा। देखिए यहाँ पे पुरुष, ये पुरुष रहा, ठीक है, और दो ठो ही पुरुष दिख रहा मुझे, ठीक है, दो ठो पुरुष है। देखिए इसमें सिर्फ विसर्ग रहेगा, लेकिन इसमें क्या आएगा, आकर विसर्ग आ जाता है तीसरा में। ध्यान दीजिएगा, देखो दिमाग को ना यहाँ लाना है तब जाके समझ में आया। पहला मैंने क्या बताया, जो द्विवचन में रहेगा ऐकर और औकर लगा रहेगा, ठीक है। इसमें मैंने बताया पुरुष वाला में क्या, सबसे पहले पुरुष वाला को समझ लेते हैं। पुरुष वाला में क्या रहेगा, पुरुष वाला में क्या रहेगा, ये ध्यान दो, ये वाला चीजें। पुरुष वाला में क्या रहेगा, सबसे पहले एक वचन में <clears throat> देखो, एक वचन में बालक का विसर्ग लगा है, ठीक है, विसर्ग इसमें यहाँ भी लगा हुआ है, लेकिन यहाँ पे आकर विसर्ग लगा होगा, ठीक है, देख लो जहां तक है। अब देखो स्त्री वाला हम समझ लो, स्त्रीलिंग में, स्त्रीलिंग में देखो स्त्रीलिंग कौन कौन से हैं, हाँ दो है स्त्रीलिंग, ठीक है, दो स्त्रीलिंग है, नपुंसक लिंग, नपुंसक लिंग ज्यादा लिए हैं। देखो बालिका महिला, देखो सेम चलेगा, बालिका महिला, बालिका महिला, तो उसी प्रकार से उस इसमें जो है आकर पर लगा रहेगा, इसमें यहाँ पे भी आकर, ये वाला समझा ही दिए हैं, इसमें आकर विसर्ग रहेगा, इसमें आकर विसर्ग रहेगा। बात समझ में आया? उसमें विसर्ग रहेगा सिर्फ, यहाँ पे आकर विसर्ग रहेगा, इसमें क्या रहेगा, आकर रहेगा, यहाँ पे आकर विसर्ग रहेगा। बात समझ में आ गया? तो स्त्रीलिंग पुल्लिंग दोनों समझ गए। अब नपुंसक लिंग का क्या फंडा है भाई, नपुंसक लिंग देखो ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये सब जो लिखे हैं सब नपुंसक लिंग है। अब इसको थोड़ा हम मिटाने की कोशिश करें, ठीक है, तब बेहतर तरीका से आपको समझाएंगे। देखो फल, फल, वृक्ष, पुस्तक, पुष्पम, ये सब ये नपुंसक लिंग में आ जाता है। क्या आ जाता है, नपुंसक लिंग में। इसमें देखना ज्यादातर जो है फलम, पुस्तकम, पुष्पम, ये सब आते हैं। इसको छोड़ दीजिए, वृक्ष वाला के यहाँ काम नहीं करना है, वृक्ष वाला को हटा दीजिए। देखिए फलम, पुस्तकम, पुष्पम, पुस्तकम, पुष्पम, तो इसमें याद रखना है, ध्यान देना है। इसमें क्या होगा, फलम रहेगा, पुस्तकम रहेगा, मतलब अंतिम में मौ आएगा। ये तरीका बता रहे हैं, ठीक है, समझ जाइएगा। अब ये चीजें तो मैंने बता ही दिया इसका बहुवचन।
सॉरी द्विवचन, द्विवचन तो बता ही दिए, ऐकर और औकर लगा रहेगा। ओके, ये चीजें। अब इसमें जो है ज्यादातर में जैसे फलानी, पुस्तकानी और पुष्पानी नहीं लगा रहेगा, बात यही तक है। ये तरीका हुआ समझाने के। देखो भाई कोई और अदर ट्रिक मैं बताऊंगा जो लगभग बहुत ज़्यादा पे काम करता है और बहुत ज़्यादा पे काम नहीं करता है। और आप लोग को कहिएगा भैया कि नहीं हमको ट्रिके पे बताइए, तो मैंने ट्रिक वाला भी वीडियो बना रखा है, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे मुझे थोड़ा डीपली आप लोग को समझाना था, ट्रिक के लिए आप लोग के लिए वीडियो बना हुआ है, नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा। इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे देंगे, लगभग बहुत सारे बच्चे देखे हैं, ठीक है, तो वो वीडियो भी आप लोग देख लीजिएगा, ट्रिक से भी समझ जाइएगा। यहाँ पे मैंने एक नया ट्रिक क्रिएट किया जो बहुत ही ज़्यादा ये काम करता है, ठीक है। जहाँ काम नहीं किया, ये दोनों पे काम नहीं किया था, मैंने उसके बारे में भी चर्चा कर लिया था, ठीक है। तो वचन जो होता है लिंग पे निर्धारित है, इसी से आप लोग को समझ लेना है। अब इसका जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें मैं आप लोग को लिंग पढ़ा देंगे, ठीक है, लिंग पढ़ा देंगे संस्कृत में। तो संस्कृत का वीडियो आते ही रहेगा, टेंशन नहीं लेना है। बाकी वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना है मेरे भाई। आप लोग एक कमेंट करते हो प्यारा सा ना, तो मेरा दिल जो है ना गदगद हो जाता है कि भाई ने कमेंट किया है, ठीक है। तो एक कमेंट कर देना है, वीडियो को लाइक कर देना है, और संस्कृत पढ़ना है, पूरा ग्रामर पढ़ाएंगे अपने ढंग से, एकदम अलग अंदाज में, तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। ओके, तो मिलते हैं एक नए वीडियो को लेके, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।